तो दोस्तों कैसे हो आप सभी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल shiksha academy पर। तो आज के वीडियो में हम class 10 English का प्रैक्टिस सेट A देखेंगे, जो कि आपके board exam 2024 के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
और
आपके सभी विषयों को practice set A B C में उपलब्ध होगा दोस्तों, जिसको आपको अनिवार्य रूप से तैयार कर लेना, कि आपके board exam में हंड्रेड परसेंट से ही क्वेश्चन आएंगे फ्रेंड्स।
जो
यहाँ से आपका सत्तर नंबर बिल्कुल पक्का है।
और महत्वपूर्ण जानकारी भी कि कैसे माध्यमिक शिक्षा मंडल क्वेश्चन पूछा जाता है, कैसा कैसा क्वेश्चन आता है, ये सभी के सभी आपके डाउट यहाँ पे आज क्लियर होगा।
और यदि आपका कोई क्वेश्चन है फ्रेंड्स, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट से हो, जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, तब आप मुझे कमेंट कर सकते हैं फ्रेंड्स।
तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उनका भी हेल्प हो सके। तो आइए आज के इस, इस वीडियो को करते हैं शुरुआत। तो सबसे पहले दिया गया है note answer all the question. तो आपको सभी क्वेश्चन के आंसर देना है। तो सबसे पहले हमें दिया है प्रो, जो कि पहला क्वेश्चन दिया गया है A, choose the correct alternatives. तो हमें ये अल्टरनेटिव्स दे दिया है, अर्थात ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जिसमें हमें पहला दिया गया है in the beginning the little kite was. तो शुरुआत में लिटिल काइट कैसा था, तो इसका राइट आंसर है option B not confident है। In the beginning the little kite was कैसा था, not confident. जैसे कि आप भी हैं अभी not confident, इसके बाद आप भी कॉन्फिडेंट हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी not confident. प्रारंभ में लिटिल काइट कैसा था, not confident. दूसरा है बैंक ऑफ हैज खाली स्थान ग्रैंड मदर। तो बैंक ऑफ के कितने ग्रैंड मदर थे, तो बैंक ऑफ के कोई ग्रैंड मदर नहीं थे। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फ्रेंड, ठीक है। तो Banks has non grand mothers. तीसरा है why are we all the same in the poem including all my friends. तो इंक्लूडिंग ऑल my friends के अनुसार हम सभी के सभी कैसे समान हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ह्यूमन होने के नाते, अर्थात मानव होने के नाते, मनुष्य होने के नाते हम सभी के सभी एक समान हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, we all are human beings. Next question है in poem about me I have खाली स्थान नेम्स। तो अबाउट मी के पोएम में कवि के कितने नाम हैं, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी टू नेम्स है। In the poem about me I have two names. पांचवा है what place does Sumba imagine. तो सुम्बा कैसे प्लेस को इमेजिन करता है, तो इसका राइट आंसर है एडवेंचरस। सुम्बा कैसे प्लेस को इमेजिन करता है, एडवेंचरस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। फिर हमारा पहले का क्वेश्चन बी दिया गया है fill in the blanks using correct alternatives. तो यहाँ पे भी फ्रेंड्स हमें कुछ अल्टरनेटिव्स दिया गया है जिसको हमें ब्लैंक्स को फिल करना है। तो हमें पहला दिया गया है first Sanskrit is blanks difficult language. तो यहाँ पे हमें दिया गया है अल्टरनेटिव्स ए एन द। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा फ्रेंड, तो यहाँ पे आ जाएगा ए। ये आर्टिकल का क्वेश्चन है और आपको अपने बोर्ड में आर्टिकल का एक क्वेश्चन देखने को ही मिलेगा। आर्टिकल का एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा आपके board exam में। तो Sanskrit is a difficult language, तो यहाँ पे ए आ जाएगा friend, Sanskrit is a difficult language, ये हो जाएगा ए, ठीक है। Sanskrit is a difficult language. Next देखते हैं दूसरा दिया है they don't know her, they don't know her. तो इसमें हमें दिया गया add a question tag, add a question tag from the given choices. तो हमें यहाँ पे क्वेश्चन टैग दिया है do they, don't they, does they. तो यहाँ से फ्रेंड्स आपको एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली क्वेश्चन टैग का देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन टैग बहुत भी आसान होता है, बहुत ही सिंपल होता है। तो इसको बनाने के लिए आप सिर्फ सेंटेंस को देखिए। तो हमें देखिए क्या दिया गया है, दे डोंट नो हर। तो यहाँ पे हमें नॉट वाला लगा है फ्रेंड, यहाँ पे यानी कि यह सेंटेंस कैसा है, निगेटिव सेंटेंस है। तो जो अगर सेंटेंस निगेटिव है तो उसका क्वेश्चन टैग पॉजिटिव होगा, ठीक है। हमेशा याद रखना, अगर दिया गया सेंटेंस निगेटिव है यानी कि नॉट लगा है तो उसके क्वेश्चन टैग में नॉट नहीं लगा रहेगा। और अगर दिया गया सेंटेंस में नॉट नहीं लगा है यानी कि वो पॉजिटिव है तो उसका क्वेश्चन टैग क्या हो जाएगा, उसका क्वेश्चन टैग निगेटिव हो जाएगा, यानी कि जस्ट उल्टा। तो इसमें हमें दिख रहा है नॉट, तो हमारा जो क्वेश्चन टैग होगा वो नॉट उसमें नहीं होगा। तो देखिए किसमें है डू दे, तो ये हो सकता है फ्रेंड, ये हो सकता है। और क्या दिया है डोंट दे, तो इसमें तो ऑलरेडी नॉट लगा है तो ये हम नॉट वाला नहीं लेंगे। और दो और थर्ड दिया है डज दे, तो क्या होगा इन तीनों में से, तो ये डोंट दे तो हम यहीं से काट सकते हैं, नहीं होगा चूंकि ये निगेटिव में है। तो फिर डू दे और डज दे में से कोई एक होगा, तो इनमें से कौन होगा, तो देखिए यहाँ पे हमें दिया है दे, और दे क्या होता है बहुवचन, तो बहुवचन के साथ बहुवचन क्रिया रहेगा, तो बहुवचन क्रिया कौन सा होता है, डू होता है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा do they. They don't know her, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डू दे, ठीक है। तो हमेशा याद रखना कि जो सेंटेंस दिया गया सेंटेंस निगेटिव है तो उसका क्वेश्चन टैग पॉजिटिव होगा, ठीक है। और अगर पॉजिटिव है तो निगेटिव होगा, बस यही दो ही चीज़ याद रखना है आपको। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन टैग बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, is there blanks new student in the class, is there blanks new student in the class. तो इसमें हमें यूज करना है एनी, सम, मच, तो क्या आएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा तीसरे में एनी। चूंकि दिया गया सेंटेंस इंट्रोगेटिव है, प्रश्नवाचक है, तो प्रश्नवाचक में हमेशा एनी का यूज होता है, ठीक है। किसका यूज होता है, एनी का। दिया गया सेंटेंस कैसा है, प्रश्नवाचक है, क्या होगा इसका हिंदी में मीनिंग, क्या क्लास में कोई नया विद्यार्थी है, क्या क्लास में कोई नया विद्यार्थी है, तो ये एनी का मतलब होता है कोई, तो यहाँ पे आ जाएगा is there any new student in the class, is there any new student in the class. Next है Abdul reaches home blanks six P M every day. तो इसमें हमें अल्टरनेटिव दिया गया है एट ऑन इन, तो हमेशा समय के लिए एट यूज होता है फ्रेंड। तो इसमें क्या आ जाएगा, Abdul reaches home at six P M every day, Abdul रोज छः बजे घर पहुंचता है, ठीक है। तो Abdul reaches home at six P M every day. Next है पांचवा, Blanks the speech ended he went him, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा व्हेन. इसमें क्या आ जाएगा? When. When the speech ended, जब भाषण समाप्त हुआ, ही वेंट हिम, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें आ जाएगा when friend. When, when the speech ended, जब भाषण समाप्त हुआ, ही वेंट हिम, वह उसके पास गया। ठीक है, तो ये हो गया फिलिंग the blanks. गए तो ऐसे ही क्वेश्चन आपको आ, देखने को मिलेगा अपने board exam में फ्रेंड। ठीक है ना, इसमें से भी क्वेश्चन आ सकता है या फिर आपको ऐसे ही सम एनी मैनी को और क्वेश्चन टैग, इसी सभी का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो ये सभी के सभी क्लियर हैं, अच्छे से समझ गए होंगे। अब आइए हम लोग मैच कॉलम्स देखते हैं, जो कि सी में दिया गया है मैच कॉलम्स। कॉलम ए को कॉलम बी से हमें मैच करना है। तो कॉलम ए में हमें पहला दिया है she lived in Goa, she lived in Goa, वह गोवा में रहती थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा before she shifted to Delhi, इस पहले का वह दिल्ली से शिफ्ट होने से पहले गोवा में रहती थी। तो क्या हो जाएगा, she lived in Goa before she shifted to Delhi, वह दिल्ली से शिफ्ट होने से पहले गोवा में रहती थी। दूसरा है we arrived late for the show, हम लोग शो में देरी से पहुंचे। क्यों पहुंचे? Because my friend had gone to visit his uncle, क्योंकि मेरा दोस्त अपने चाचा को देखने गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो we arrived late for the show because my friend had gone to visit his uncle, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तीसरा है the grass was yellow, the grass was yellow, grass यानी कि घास पीला था। क्यों पीला था? As it not rained at all, चूंकि वर्षा नहीं हुआ था। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट फ्रेंड। फिर उसी प्रकार चौथा है we had not eaten anything, हम लोग कुछ नहीं खाए थे। So we went to a restaurant, तो हम रेस्टोरेंट गए। तो बहुत सिंपल सिंपल दिया रहता है ये, इस तरीके से आपको बस थोड़ा सा ध्यान देना है, ठीक है ना, फिर आपसे सभी के सभी क्वेश्चन हल होंगे। ठीक है, तो we had not eaten anything so we went to a restaurant, तो हम रेस्टोरेंट गए। फिर पांचवा है Karan had not studied for test, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सो ही वाज वॉरियस। ये इस तरीके से फिर तो ये हो गए मैच कॉलम। अब आइए देखते हैं और क्या-क्या क्वेश्चन दिए गए हैं इनके बारे में। तो नोट करके हमें दिया गया है question number two to six are based on the following passage. तो दो से छः क्वेश्चन इस पैसेज के ऊपर डिपेंड है। तो फ्रेंड आपको अनसीन पैसेज और सीन पैसेज तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो ये भी बहुत सिंपल होता है, इसको बस आपको ध्यान से पढ़ना है और नीचे दिए गए क्वेश्चनों को आपको आंसर देना है। ठीक है, नीचे दिए गए क्वेश्चनों के आपको आंसर देना है, जो कि दो से छः दिया गया है। तो आपको इस पैसेज को अच्छे से पढ़ लेना है और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे फिर हमें नोट करके दिया है answer the following question, question number seven to ten in two or three sentence each. तो फ्रेंड्स ये हमें कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं जिनका उत्तर हमें दो से तीन सेंटेंस में देना है, जो कि दिया गया है। सातवां question, how did the girl justify her presence in auditorium, how did the girl justify her presence in auditorium.
लड़की ने ऑडिटोरियम में अपनी उपस्थिति को उचित क्यों ठहराया, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, इसको आपको तैयार करके ही जाना है। आठवां क्वेश्चन है, आठवां क्वेश्चन है, Why did Akash decided to settle down in India? Akash ने भारत में सेटल होने का निर्णय क्यों लिया? What does it show about his character? यह उसके चरित्र के बारे में क्या दिखाता है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, इसको भी आपको तैयार करके ही जाना है। नौवां क्वेश्चन है, What was the mood of the headmaster when he enter the class? तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आपको तैयार करके जाना है कि हेडमास्टर का मूड कैसा था जैस जब उन्होंने क्लास में प्रवेश किया। दसवां क्वेश्चन है, To whom is Ibn Battuta narrating his journeys? जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, ऐसे ऐसे क्वेश्चनों को आपको तैयार करके ही जाना है। फिर प्रश्न ग्यारह है, You are Sumit Gupta studying in government multipurpose higher secondary school Bilaspur, write an application to the principal of your school to issue you a transfer certificate, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ट्रांसफर सर्टिफिकेट के बारे में। तो आपको ट्रांसफर सर्टिफिकेट का एक लेटर आपको याद करके ही जाना है, जो कि हर साल लगभग लगभग पूछा जा रहा है, ठीक है ना। तो ये ट्रांसफर वाले, और एक और याद रख लेना आंसर शीट का द्वितीय प्रति वाला डुप्लीकेट मार्कशीट के बारे में, ठीक है। ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपको अथवा में दिया गया है, You are Srishti Verma residing in a hostel, write a letter to your father informing him about your study and hostel life. तो इस तरीके के आपको लेटर पूछे जाएंगे ही फ्रेंड्स, तो ऐसे आपको कम से कम एक दो लेटर भी आपको तैयार रखना है, जो कि आपके board exam में आएगा ही आएगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको एक याद रखना है, क्योंकि नाम वाम आपका चेंज कर सकता है, ठीक है ना। यहाँ पे दिया गया है सृष्टि वर्मा, तो उसी की जगह और गोकुल मोहन, ये कुछ इस तरीके से नाम चेंज कर सकता है फ्रेंड, ठीक है। तो आपको तो रखना एक ही है, बस नाम उसी के अनुसार आपको लिखना है जो नाम दिया रहेगा, ठीक है। फिर बारहवां क्वेश्चन है, Write a paragraph on health is wealth on the basic of given hints. तो आपको पैराग्राफ भी लिखने आना चाहिए, पैराग्राफ भी यहाँ से आपको पैराग्राफ हर साल पूछा जा रहा है, जो कि यहाँ पे दिए गए हेल्थ is wealth है, तो इसे भी आप लोग तैयार करके रखिए। तो आपको नीचे दिए गए हिंट के अनुसार आपको पैराग्राफ लिखना है। Health is a great blessing, a sick man is burden to society, money money can not buy health है। तो इस तरीके से आपको हिंट के अनुसार आपको तैयार करके जाना है फ्रेंड। फिर इसका अथवा में हमें दिया है Write a paragraph on polythene bags. देखो इस तरीके से पॉलीथीन है और हेल्थ है, ये इस तरीके से आपको पैराग्राफ तैयार करके जाना है, ठीक है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आएगा ही आएगा। A great nuisance using following hints, तो इसमें भी आपको पॉलीथीन बैग के बारे में हमें पॉइंट पॉइंट दे दी गई, उसी के अनुसार हमें इसको बनाना है, लिखना है, ठीक है। प्रश्न तेरह दिया है, you are cultural secretary of your school, write a notice for board enlisting name of enlisting names of the student interested to participate in the programs such as dances, plays, songs and E T C. तो ये भी आपको लेटर तैयार करके ही जाना है फ्रेंड्स, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस तरीके से आपको लेटर पूछेगा ही पूछेगा। फिर अथवा में हमें दिया है write a notice for school notice board student about quiz competition to be held on nineteen August at your school. उन्नीस अगस्त को जो आपके कंपटीशन हुआ उसके बारे में आपको बताना है। फिर प्रश्न फोर्टीन दिया है, read the following poem carefully and answer the given question any five. तो ये फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन पोएम दे दिया गया है, इसको आपको केयरफुली पढ़ना है और इसका उत्तर देना है, ठीक है। तो ये भी आप तैयार करके रखिए, ऐसे ऐसे क्वेश्चन ऐसे ऐसे ही आपको आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो रीड द फॉलोइंग पोएम, तो आपको पोएम को पढ़ना है कि सावधानी पूर्वक, and answer the given question, और आपको दिए गए क्वेश्चन का आंसर देना है। तो इसको ऐसे ऐसे क्वेश्चन बहुत सिंपल होते हैं, बस अच्छे से ध्यान से पढ़िए और हो सके तो ऐसे क्वेश्चनों को लास्ट में हल करना जब आपके पास पर्याप्त समय हो, ठीक है। पहले ही इसमें मत लग जाना, पहले आप जानते हैं उसी को पहले हल कीजिए, फिर इसको अच्छे से लास्ट में बनाइए। फिर हमें फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन दिया गया है, do as directed any five. आइए इसे भी हम लोग बनाकर देखते हैं। तो do as directed भी आपको दिया जाएगा। तो do as directed में हमें पहला दिया गया है I do my work in time, I do my work in time, change into interrogative. तो हमें इसको इंट्रोगेटिव में चेंज करना है, अर्थात प्रश्नवाचक बनाना है। तो प्रश्नवाचक बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसका जो सहायक क्रिया है, तो सहायक क्रिया इसमें हमें क्या दिख रहा है, डू, उसको हम पहले ले आते हैं, पहले लिख लेंगे। तो क्या हो जाएगा, do I do my work in time. तो यहाँ पे ध्यान रखना ये डू बाहर में भी होगा है, तो क्या हो जाएगा इसका इंट्रोगेटिव, डू पहले लिखा जाएगा, डू आई फिर do my work in time, क्या मैं अपना काम समय पर करता हूँ, ऐसा हो जाएगा इसका इंट्रोगेटिव प्रश्नवाचक, ठीक है। दूसरा हमें दिया है Ram helps his father in the field, Ram खेत में अपने पिता की मदद करता है। तो हमें इसका क्या बनाना है, make the sentence emphatic using do does did. तो हमें do does did का यूज करके हमें इम्फेटिक बनाना है फ्रेंड। तो देखो राम हेल्प, तो राम कैसा पर्सन है, थर्ड पर्सन है, और थर्ड पर्सन के साथ हमेशा क्या लगता है, डज लगता है। तो हम इसमें डज का यूज कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, Ram does help his father in the field. तो क्या हो जाएगा, Ram help, Ram does help his father in the field, Ram does help his father in the field. फिर तीसरा है you will work hard, add a question tag. तो यहाँ पे भी देखो फ्रेंड्स, हमें क्वेश्चन टैग उसमें भी देखते हैं और इसमें भी, यहाँ पे हमें इसे सकारात्मक में दिया और उसमें नकारात्मक में, दोनों कंफ्यूजन आपको यहाँ से क्वेश्चन टैग अब आपसे बनेगा ही बनेगा। तो देखो हमें इसमें क्वेश्चन टैग में क्या दिया गया है, यू विल वर्क हार्ड, जो कि कैसा सेंटेंस है, जो कि सकारात्मक में है, तो इसका क्वेश्चन टैग क्या होगा, नकारात्मक में होगा। तो क्या हो जाएगा क्वेश्चन टैग इसका, विल नॉट यू. बस फ्रेंड देखो यू विल दिया गया है तो हम लास्ट में क्या लिख लेंगे, पहले लिख लेंगे यू विल वर्क हार्ड, फिर क्या हो जाएगा विल नॉट यू, या फिर आप लिख सकते हैं वॉन्ट यू। ठीक है, क्या हो जाएगा won't you, won't you, you will work hard won't you हो जाएगा। और उसमें क्या दिया गया था, उसमें निगेटिव दिया गया था, तो उसका क्वेश्चन टैग क्या होगा, पॉजिटिव होगा। और यहाँ पे हमें दिया गया है, दिया गया सेंटेंस पॉजिटिव है, तो इसका क्वेश्चन टैग कैसा होगा, निगेटिव होगा। ठीक है, देखो इसमें नॉट है, इसमें नॉट नहीं है तो इसमें नॉट रहेगा, और अगर उसमें नॉट है दिया गया सेंटेंस में तो इसमें नॉट नहीं रहेगा फ्रेंड। बस इतना ही याद रखिए क्वेश्चन टैग के बारे में। ठीक है, फिर आपसे बन जाएगा। फिर हमें चौथा दिया है when I was a child, जब मैं बच्चा था, आई खाली स्थान watch cartoons with my dad in the evening, मैं शाम को अपने पिता के साथ कार्टून्स देखता तो। तो इसमें हमें लिखना है, बताना है fill in the blanks using would या यूज्ड टू। तो हमेशा याद रखना जब भी खेला करता इस तरीके से सेंटेंस में आए तो क्या हो जाएगा, यूज्ड टू का यूज होता है। When I was a child, जब मैं बच्चा था, आई यूज्ड टू वॉच कार्टून्स, मैं कार्टून्स देखा करता था, with my dad in the evening, शाम में अपने पिता के साथ। तो जब भी ऐसा सेंटेंस आता है तो इसमें यू, इसमें क्या आ जाएगा, यूज्ड टू आ जाएगा, यूज्ड टू फ्रेंड। ठीक है, तो when I was a child I used to watch cartoons with my dad in the evening. Next है he was talking on the phone, खाली स्थान I arrived. He was talking on the phone, वह फोन पर बात कर रहा था, खाली स्थान आई अराइव्ड। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जब मैं पहुंचा, अराइव मतलब होता है पहुंचना और अराइव्ड मतलब पहुंचा। तो जब मैं पहुंचा, तो जब किस में आता है तो हमें यूज करने के लिए कहा गया है वाइल एंड व्हेन। तो क्या आ जाएगा फ्रेंड, तो इसको तो आप भी बता सकते हैं क्या होगा, यहाँ पे व्हेन आ जाएगा। He was talking on the phone when I arrived, वह फोन पर बात कर रहा था जब मैं पहुंचा। ठीक है, फिर छठवां दिया गया है he took his breakfast at eight A M, he took his breakfast at A M, change into negative sentence. तो इसे हमें निगेटिव, इंट्रोगेटिव ये सभी चेंज करने आपको आने चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे चेंज करने के लिए इसे निगेटिव में चेंज करेंगे, निगेटिव अर्थात नॉट लगाएंगे। तो देखो क्या हो जाएगा, तो ही टूक, जो कि टूक टेक का सेकंड फॉर्म है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फ्रेंड, यहाँ पे हम लिखेंगे ही, चूंकि ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में नॉट लगाने से पहले क्या आता है, डीड आता है। तो क्या हो जाएगा, he और ये टुक, टुक टेक का सेकंड फॉर्म है तो he did, he did not, he did not, और इस टुक का हो जाएगा take, he did not take his breakfast at eight A M हो जाएगा फ्रेंड। ठीक है, समझ में आ गया, he did not take his breakfast at eight A M. ठीक है, ये इस तरीके से आपको बनाना है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सोलवा दिया है, read the following passage carefully and answer the given question. तो ये देखो फ्रेंड्स, आपको सीन पैसेज अनसीन पैसेज दोनों आएगा और ये बहुत सिंपल होता है, आपको बस अच्छे से इसे ध्यान से पढ़ना है और नीचे दिए गए क्वेश्चन को का आंसर देना है। ठीक है, तो इसे आपको ध्यान से और हो सके तो अंत में बनाने की कोशिश करना। फिर आपको सत्रह क्वेश्चन है, write an essay on one of the following topics. तो आपको एक किसी एक विषय पर निबंध लिखना है, जो कि इनमें से सबसे महत्वपूर्ण है वंडर ऑफ साइंस फ्रेंड, जो कि हर साल लगभग पूछा जा रहा है। ये तो आप हमेशा तैयार रखिए रखिए वंडर ऑफ साइंस, कुछ भी नाम दे सकता है आपको फ्रेंड्स, आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। ये भी नहीं, ये ही नहीं कि वंडर ऑफ साइंस के नाम से ही लिख कर आएगा, नहीं, कुछ भी और लिखा रहेगा और उसके लाइट लास्ट में लिखा रहेगा साइंस। तो साइंस जैसे ही आपको लिखा हुआ मिल जाए आप समझ जाना कि वो वंडर ऑफ साइंस है और आपको लिखना ही है। ठीक है, और दूसरा माई हॉबी, इन दोनों को आपको तैयार करके ही रखना है। पहला है वंडर ऑफ साइंस और दूसरा माई हॉबी और तीसरा है इंडियन फेस्टिवल। ठीक है, तो इन तीनों में से किन्हीं दो को आपको तैयार करके ही रखना है, तैयार करके ही रखना है। ठीक है, तो ये हो गया फ्रेंड्स। इस तरीके से आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट पूरा पता चल गया कि, कि आप, अब आपका इंग्लिश का डर खत्म हो गया होगा। तो इस तरीके से हल करना है फ्रेंड्स, मैंने आपको सारा चीज़ बता दिया। सो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें फ्रेंड्स, और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। Thanks for watching.